हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है Mutual funds एवं अदर्स फाइनेंशियल सेक्टर्स की बात आपके साथ हिंदी में। क्या SWP से SIP कर दूं? आज हम इस पे चर्चा करेंगे। कई लोगों ने इस पे हमसे प्रश्न भी पूछे, तो आज मैंने सोचा कि हम इसी पे आज चर्चा करेंगे और कैलकुलेशन के साथ बताएंगे सही रहेगा या नहीं सही रहेगा। देखिए, कई लोगों के पास ऐसा होता है कि एक साथ पैसा आ जाता है, मंथली पैसा तो नहीं आता। उनके पास मान लीजिए कोई पैतृक संपत्ति मिली थी या किसी का कहीं पे बकाया था, वो पैसा मिल गया, एक बार ही मिल गया, लेकिन इच्छा है हम SIP चलाएंगे और मार्केट में जो है रुपी कास्ट एवरेजिंग का बेनिफिट्स भी लेंगे। देखिए, Mutual funds stock Market का ही हिस्सा होते हैं। यहाँ पर भी फंड्स मैनेजर इक्विटी ओरिएंटेड जो स्कीम्स होती हैं उनका पैसा जो है stocks में ही लगाते हैं। और stock Market हमेशा कभी एक दिशा में नहीं चलता है कि वो आगे बढ़ता ही चला जाए, बीच बीच में डाउन भी होता है। तो SIP में जो है आरसीए बेनिफिट्स का फ़ायदा मिलता है। आरसीए बेनिफिट्स होता है क्या? Rupee cost averaging. Rupee cost averaging का बेनिफिट जो है मिल जाता है। जब मार्केट ज़्यादा, Mutual funds में दो ही चीज़ें काम करती हैं। जब भी आप अपना पैसा इन्वेस्टमेंट करते हैं तो जो एनएवी होती है उस डेट की वैल्यू होती है एक यूनिट की, उतनी यूनिट्स आपको मिल जाती हैं। यूनिट्स का मतलब होता है क्वांटिटी, उतनी यूनिट्स मिल जाती हैं। अगर मार्केट हाई है, एनएवी ज़्यादा है, तो आपको जो है कम यूनिट्स मिलेंगे, और जब मार्केट एनएवी कम है, मार्केट डाउन है, तो आपको ज़्यादा यूनिट्स मिलेंगे। और जब आप अपनी सारी यूनिट्स को सेल करेंगे यानी रिडीम करेंगे, तो जो उस समय एनएवी होगी उसके हिसाब से आपको पेमेंट हो जाएंगे। SWP क्या होता है? पहले हम SIP की बात करते हैं। SIP में आप जो है हर महीने अपना पैसा अपनी इच्छा अनुसार जमा करते हैं। इच्छा का मतलब ये नहीं कि एक साल आपने जो है, एक महीने जो है आपने दस हज़ार रुपये जमा किया, नेक्स्ट ईयर आपने जो है पाँच हज़ार जमा किया, फिर तीन हज़ार जमा करें, ऐसा नहीं। यहाँ आप जो अमाउंट डिसाइड करते हैं उतना पैसा आपको हर साल जमा करना ही करना होगा। हर महीने जिस डेट को आपने सेलेक्ट किया उस महीने को आपके बैंक अकाउंट से वो पैसा डेबिट होकर के Mutual fund कंपनी के पास चला जाएगा, जो फंड्स आपने सेलेक्ट किए। ये नहीं कि अलग अलग कंपनीज में जो फंड्स आपने सेलेक्ट किए, जिसका आपने फॉर्म भरा है, <clears throat> उसमें जमा होते रहेंगे और रुपी कास्ट एवरेजिंग का बेनिफिट्स मिलता रहेगा। SWP में क्या होगा? SIP का ठीक उल्टा, आप जितना पैसा एक साथ, आपको सारा का सारा पैसा एक साथ ही जमा कर देना होगा।
<clears throat> सारा का सारा पैसा एक साथ जमा कर देना होगा। फिर उसमें जो है उस पर भी आपको रिटर्न मिलेंगे जो आप पैसा जमा करेंगे। वैसे तो Mutual fund में रिटर्न की गारंटी नहीं है, लेकिन जो है आपके पैसे में ग्रोथ होती है तो कुछ ना कुछ ग्रोथ होती रहेगी। इन्फ्लेशन अगर प्लस जीडीपी को मान लिया जाए तो 15 परसेंट आप 15 परसेंट से कम मान करके कंजर्वेटिव में 12 परसेंट तेरह परसेंट ले सकते हैं। आपके पैसे में ग्रोथ होती रहेगी। उसके बाद से जो है एक अमाउंट हर महीने आप निकालना शुरू कर दीजिएगा और उसकी SIP कर दीजिएगा। इसका प्रोसेस कैसे होगा, पहले हम इस पे बात कर लेते हैं। मिस्टर ए हैं, इन्होंने अपना 10 लाख रुपए एबीसी के Mutual fund में जमा कर दिया और इन्होंने डिसाइड किया कि मुझे 20 साल तक पैसा नहीं निकालना है, इस पैसे में जो भी ग्रोथ होगी हम कैलकुलेट कर लेते हैं अनुमानित, और उसका जो है हर महीने पैसा निकालते रहेंगे। और जो पैसा आपके पास SWP का पैसा आपके बैंक अकाउंट्स में आएगा और उससे तीन या चार दिन बाद की एक अपनी SIP की डेट डिसाइड कर लीजिए और Mutual fund में एक SIP भी कर दीजिए। आप दो तीन SIP भी कर सकते हैं, लेकिन पैसा हमेशा जो है जो आप SWP के रख, लिए रखें वो aggressive funds, aggressive hybrid funds यानी बैलेंस एडवांटेज फंड हो गए या एसेट एलोकेटर फंड्स हो गए, इसमें इन्वेस्टमेंट करिएगा, क्योंकि इसमें रिस्क के चांसेस थोड़ा कम होते हैं। इसीलिए इसमें रिटर्न हमने जो है दस परसेंट ही माना है कि हमारे सॉरी इसीलिए हमने इसमें रिटर्न कम माना है कि हमारे पैसे में रिटर्न जो है बारह परसेंट आएगा। रिटर्न कम माना है कि बारह परसेंट आएगा क्योंकि मार्केट कभी ऊपर होगी कभी नीचे होगी, आपके पैसे में कमी आती रहेगी, कभी बढ़ जाएगा। लेकिन जब बारह परसेंट अगर पाँच साल आपका फंड चल चुका है, ऐसा नहीं कि निगेटिव आ जाए, बारह परसेंट एवरेज ग्रोथ आ जाएगी आपकी। और दूसरा एक, जब भी SWP करें SWP, तो कोशिश करिए कि एक दो साल फंड्स को पड़ा रहने दीजिए उसमें। इस एक साल के पहले कभी भी SWP मत निकालिएगा, नहीं तो यहाँ पे आपके ऊपर एग्जिट लोड भी लग जाएगा और उस पर आपको capital short term capital gain भी देना पड़ जाएगा। इन दोनों चीज़ों से बचने के लिए आप एक साल बाद से SWP लगाना शुरू करिएगा, एक साल बाद से अपनी SWP की शुरुआत करिएगा। तो यहाँ पे जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा वो आज के समय में जो टैक्स के रूल्स हैं उसके हिसाब से एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये तक कोई भी टैक्स आपको नहीं देना है, और उसके ऊपर अगर कोई आ रहा है तो साढ़े बारह परसेंट आपको टैक्स देना है। तो इस तरह से आप अपना टैक्स भी बचा सकते हैं और उसके बाद फिर अपनी जो है SIP लगा दीजिए।
मान लीजिए मिस्टर ए हैं, इन्होंने नौ दिसंबर 2024 में पैसा अपना इन्वेस्टमेंट किया, दिसंबर 2024 में, या नवंबर 24 ले लीजिए, चल जो मंथ चल रहा है इस समय, नवंबर में पैसा इन्वेस्टमेंट करें और अगले साल नवंबर 25 से अपनी SWP लगा दें। अब हम कैलकुलेशंस दे, देखते हैं। अगर हम 12% भी ग्रोथ मान लें, मिस्टर ए हैं, इन्होंने अपना 10 लाख रुपए Mutual fund कंपनी में लगाया है, बैलेंस एडवांटेज फंड लिया है और उसमें एवरेज ग्रोथ 12% की आएगी, तो उसके हिसाब से इन्होंने एक SWP लगा दिया। 12% के हिसाब से 10 लाख का 12% जो है आपका एक लाख बीस हज़ार रुपये हो रहा है जाकर के, दस हज़ार रुपये की एक इन्होंने अपनी SIP लगा दी। ज़्यादा ही होगा क्योंकि <clears throat> कंपाउंडिंग होगी तो दस हज़ार पाँच सौ रुपये की इन्होंने एक अपनी SIP, इनको दस हज़ार पाँच सौ रुपये वहाँ से मिलेंगे। दस हज़ार पाँच सौ रुपये की इन्होंने एक अपनी SWP लगा दी कि दिसंबर 25 से इनको दस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ SWP के द्वारा इनके बैंक अकाउंट्स में आने शुरू हो जाएंगे। और उसके बाद <clears throat> एक तारीख को मान लीजिए इनके अकाउंट्स में आ रहे हैं, 5 तारीख 2025 से, दिसंबर 25, 5 दिसंबर 2025 से ये अपनी एक SIP दस हज़ार पाँच सौ रुपये की कर दें, जो कि अगले 20 साल के लिए हो जाए। तो इस तरह से देखा जाए SWP के द्वारा इनको टोटल पैसा मिल रहा है, जिसकी SIP इनके पास करेंगे, अमाउंट आएगा पच्चीस लाख चालीस हज़ार छः सौ छियानवे रुपये। अगर SW के लिए जो इन्होंने पैसा रखा था 10 लाख रुपए, उसमें से दस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ लेते भी रहें, उसके बावजूद भी इनके टोटल पैसे की जो वैल्यू होगी, यानी लास्ट में जाकर के पैसा जीरो हो जाएगा, लेकिन वो 10 लाख रुपए ना रह करके पच्चीस लाख चालीस हज़ार छः सौ छियानवे रुपये होगा। और ये अब क्या करेंगे, पच्चीस लाख चालीस हज़ार छः सौ छियानवे रुपये को दस हज़ार पाँच सौ के टुकड़े में जमा कर रहे हैं। तो जो दस हज़ार पाँच सौ रुपये ये जमा कर रहे हैं उसकी वैल्यू कितनी होगी जाकर के 20 साल बाद। 15% का हम रिटर्न यहाँ पे एज्यूम करेंगे, क्योंकि यहाँ पे रुपी कास्ट एवरेजिंग का बेनिफिट आपको मिलना है। तो दस हज़ार पाँच सौ रुपये अगर पर मंथ आपके जमा होंगे SIP के द्वारा, <clears throat> तो टोटल पैसा आपका जमा होगा जाकर पच्चीस लाख बीस हज़ार रुपये। उधर उनके पास चालीस हज़ार रुपये बच चुके हैं, अगर चाहें तो उसको भी इन्वेस्टमेंट कर दें, नहीं तो उसको अपने खर्चे के लिए अपने पास रख सकते हैं। और जो ये पच्चीस लाख बीस हज़ार रुपये जमा हुए, इसकी अगर पंद्रह परसेंट एवरेज ग्रोथ माने तो इनके पैसे की वैल्यू होगी एक करोड़ उनतालीस लाख चौंतीस हज़ार दो सौ इकहत्तर रुपये, near about one point four zero C R इनको मिल जाएंगे इतने पैसे। इस तरह से देखा जाए तो एस डब्ल्यू के द्वारा SIP करना भी ठीक है। अगर जिन लोगों के पास कहीं से भी एक मुश्त पैसा आ चुका है तो वो अपना जो है SWP के द्वारा SIP कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ एक बेनिफिट ये होगा SWP ये एक ही फंड्स लेंगे और SIP अपनी दो तीन फंड्स में अलग अलग कैटेगरीज के फंड्स में कर सकते हैं। इस तरह से ये अपने रिटर्न को ज़्यादा बढ़ा सकते हैं और टैक्स का बेनिफिट्स भी ले सकते हैं। हमारे Video को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करना मत भूलें। जब कमेंट्स करेंगे आप और अपनी क्वेरीज लिखेंगे तभी मुझे अच्छे अच्छे आइडियाज़ मिलेंगे कि हम उसी पे Video बना सकें और आप तक उसकी जानकारी पहुंचा सकें। जिन लोगों ने हमारे YouTube channel financial with Gopi Krishna को तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, अवश्य सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। Video देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।